गोसी तैसिल अंत्रिगत मजवारा शेत्र के ग्राम सवा बेला सुल्तानपुर में 11 जुलाई को श्रावस्ती मांडल के अंत्रिगत नीजी वस्तडक मार्क से कबजा हटाने गई राजस्व टीम व भूमी के मालिक सहित लोगों पर अराजक तत्वों ने पत्थराफ कर दिया था जिसमें कुछ लोग इट पत्थर लगने से गायल हो गए थे अतिक्रमण किये गए भुबाग के मामले में नया मोड आया है अतिक्रमण कारियों द्वारा उग्त सडक के किनारे पी डबल्यूडी की दायरे में आने वली जमीन व कश्तिकार के चक को अबादी घुशित करने का प्रयास किया जा रहा है इस मामले को लेकर करीब 10 दिनों से गाउं में तनाव बना हुआ है और दोनों पक्षों के लोग आमने सामने आ रहे हैं जिससे कभी भी कोई भी घटना गट सकती है गोसी तैसिल अंत्रगत मजवारा शेतर के ग्राम सबाब बेला सुल्तानपूर निवासी राकेश कुमार रायवा अन्य के गाउं स्थित अजारी नंबर 430 वा PWD रोड के कुछ भाग पर गाउं के अवांचित तत्वों ने मडई वा गुम्टी रखकर अतिक्रमन कर लिया वादी द्वारा 6 जून को जिला अधिकारी के यहां प्रात्ना पत्र देकर शावस्ती मांडल के तहट नीजी वा सडक मार से अवैद अतिक्रमन हटाने का अनुरोध किया अभियान के तहट 11 जूलाई को अतिक्रमन हटाने राजिस्व वा पुलिस की टीम गाउं पहुँची थी आरोपियों ने विरोध करते हुए टीम पर पत्र जिसके बाद महुची पुलिस ने दो लोगों का शान्ती भंग में चलान करते हुए अतिक्रम हटवाया वा मामला शान्त कराया था अवैद अतिक्रम करने वाले अवांची तत्व उक्त सड़क की जमीन वा चक के किनारे की जमीन को अबादी के रूप में अवैद कब्जा करने पर हतियार चार रहे थे जिससे दोनों पक्षों के लोग बार बार लाटी डंडों के साथ आमने सामने आ रहे हैं रविवार की रात्री करीम नौ बजे दबंगों के उक्त खाली कराई गई जमीन पर कब्जे की नियत से गुमती दुबारा रख दी गई जिनके बाद तनाव और बढ़ गया सूचना पर पहुँची पुलिस ने गुमती को हटवाया पुनर रविवार को सुबह गुमती रखी जाने लगी जिससे दोनों पक्षों के लोग आमने सामने आ गए मामले मेवादी पक्ष के कोतवाली पुलिस वपूर्व में मजवारा चौकी पर तैनात रहे एक एक एसाई पर अतिक्रमन कारियों को सह देने का आरोप लगाया है रविवार को लाठी डंडो से लेश होकर अवांचित दत्व चक स्वामी की दर्वाजे पर पहुँच गए जिससे अफरा तफ्रीक का महौल हो गया सूचना मिलते ही भारी संख्या में पुलिस बल पहुँच गया तब जाकर उपदर्वी भागे गाव में एहतियातन पुलिस के तनाती करती गई है